दोस्तों आज का ये वीडियो जो है वो है हमारा एक beginner photography guide को लेके, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे सब्सक्राइबर्स या व्यूअर्स हैं मोस्टली जो है काफ़ी सारे beginner photographers हैं और हमेशा एक ही सवाल पूछते हैं कि कौन सा लेंस लें, कौन सा कैमरा लें, कौन सा software यूज़ किया। तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाता हूँ और थोड़ा सा एक डिस्कशन कर लेते हैं कि यार एक beginner फोटोग्राफर को के लिए कौन सा बेस्ट कैमरा रहेगा, कौन से बेस्ट lenses रहेंगे या किस तरह के software उनको यूज़ करने चाहिए और इंपॉर्टेंट Accessories जो हैं वो क्या-क्या आपके पास में होनी चाहिए ऐसा beginner, ताकि आपका जो photography का स्किल्स है वो नेक्स्ट लेवल पे जाए। तो इस वीडियो को सभी beginner photographers एंड तक ज़रूर देखिए। Welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। अब दोस्तों जब बात आती है बेस्ट कैमरा, बेस्ट lenses की या बेस्ट एडिटिंग software की, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, देखिए बेस्ट कुछ नहीं होता है। बेस्ट वही चीज़ हमारे लिए बेस्ट है जो, जो इस वक्त हमारे पास में है, जिसे हम यूज़ कर रहे हैं डेली बेसिस। अब एज अ beginner सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आता है कि भाई हम कैमरा कैसे चूज़ करें सही, लेंस हमारे लिए कौन से काम के रहेंगे, कौन सा software हमारे लिए ठीक रहेगा। तो यहाँ मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक आइडिया मैं देना चाह रहा हूँ सभी beginner photographers को कि भाई जब आप कैमरा या लेंस या जो भी software Accessories लें तो आपका, आपकी सोच कैसी होनी चाहिए, ताकि आपको थोड़ा सा, आ, आपको आसान होगा फैसला लेने में। और दूसरा, जो भी प्रोडक्ट्स आप खरीद रहे हैं उसको आप कम से कम दो साल तक यूज़ कर सकें। और मेजर जो हमारा पर्पज़ है उन सब चीज़ों को ख़रीदने का वो ये है कि हमारी जो photography स्किल्स हैं वो थोड़े अच्छे हों। तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखिए कि आप कोई भी कैमरा लें, क्योंकि मुझे बहुत लोग पूछते हैं कि सर अंडर थर्टी फाइव थाउजेंड में बताइए कौन सा बेस्ट कैमरा है beginner लेवल का या अंडर फिफ्टी थाउजेंड में। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि देखिए जो पैंतीस हज़ार के नीचे के कैमरा है वो कैमरा बुरे नहीं है, beginner लेवल कैमरा ही है, आप अपनी शुरुआत कर सकते हैं उनसे। बट मेरा पर्सनल मानना ऐसा है कि आप कोई भी अगर, अगर आप photography सीखना ही चाह रहे हैं तो आप एक कैमरा लीजिए कम से कम पचास हज़ार रुपये के बजट का, तो वहाँ पर आपको थोड़े बहुत फीचर्स मिल, अच्छे मिल जाते हैं। आ, उसमें आपको जो प्रोसेसर है और जो सेंसर है वो आपको थोड़ा बेटर मिल जाता है, जिससे वो जो कैमरा आप खरीद रहे हैं पचास एक हज़ार रुपये का, तो कम से कम आप उसको दो साल तो यूज़ कर सकते हैं। अब सवाल ये आता है कि हम कौन सा कैमरा लें, कैनन में लें कि निकॉन में लें, सोनी में लें या पैनासोनिक में लें। तो यार आजकल सभी ब्रांड्स जो हैं बहुत अच्छे कैमरा बना रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप सोनी लेंगे तो उसमें आपको बेटर क्वालिटी मिलेगी या निकॉन लेंगे तो उसमें आपको क्वालिटी थोड़ी अच्छी और कैमरा के ब्रांड से अच्छी मिलेगी। आपकी जो फ़ोटो क्वालिटी है वो डिपेंड करती है आपकी फ़ोटोज़ की लेने की टेक्निक पे, आप किस तरह से फ़ोटोज़ को शूट करते हैं, आपका एक्सपोजर ट्रायंगल कैसा है, आप किस लाइटिंग कंडीशन में शूट कर रहे हैं, आप लाइट को कैसे हैंडल कर रहे हैं अपने फ़ोटो शूट के अंदर। तो आपकी जो फ़ोटोज़ की क्वालिटी है कंप्लीटली उस पर डिपेंड करती है, ना कि आपने निकॉन का कैमरा लिया है, सोनी का या कैनन का। तो मैं आपको मेरे एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ दोस्तों, मैंने सभी ब्रांड्स के कैमरा यूज़ किए हैं, सभी ब्रांड्स के कैमरा बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ निकालते हैं। जो फोटोग्राफर है वो मेन होता है, जो खींच रहा है ना पिक्चर वो मेन होता है, वो फोटोज़ वो निकालता है ना कि कैमरा, क्योंकि जो फोटोग्राफर कमांड दे रहा है अपने कैमरा को वही कैमरा फॉलो करता है आपकी कमांड्स को। यानी कि आपने जो सेटिंग्स लगाई हैं, आपने फ़ोटोज़ को लेते वक्त जो भी आपने अपना थॉट रखा है, कैमरा सिर्फ उसी को फॉलो कर रहा है, उसी हिसाब से वो पिक्चर को प्रोसेस करके आपको दे देता है। तो यहाँ पर आपको इस बात का ये ध्यान रखना है कि कैमरे का ब्रांड कोई भी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, ये ज़रूर देख लीजिए कि उसमें आपको फ़ीचर्स क्या मिल रहे हैं, क्या वो फीचर्स आपके काम के हैं, क्योंकि थोड़े बहुत कैमरा में, कैमरा मॉडल्स में थोड़े बहुत फीचर्स यहाँ वहाँ होते हैं, तो वो आपको ज़रूर देख लेना चाहिए। मसलन कि फोकस पॉइंट्स उसमें कितने ज़्यादा मिल रहे हैं, कम मिल रहे हैं, या उसकी बैटरी लाइफ कितनी है, या थोड़ा थोड़ा बहुत उसका आईएसओ रेंज आपको उसमें कितना मिल रहा है, थोड़ा लो लाइट में आपको बेनिफिट हो रहा है या नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की उसकी ग्रिप कैसी है, कि आपको पकड़ने में वो कैमरा अच्छा से फीलिंग दे रहा है या नहीं। रहा सवाल फोटो क्वालिटी का, तो वो आपकी टेक्निक पर ही डिपेंड करता है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ों का आप थोड़ा अगर ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपका, आप कोई भी ब्रांड का कैमरा ले लीजिए, आपको बिल्कुल एकदम पीस ऑफ माइंड रहेगा, आप शांति से उसे यूज़ कर पाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों lenses की, तो यहाँ पर ज़्यादातर जब आप एक बिगनर लेवल का कैमरा लेते हैं तो उसके साथ में एक किट लेंस आता है। वो किट लेंस दोस्तों मेरे हिसाब से वो कोई खास कमाल तो करता नहीं है, लेकिन वो एक सेलिंग पॉइंट होता है कि भाई आप कैमरा खरीदें तो एक लेंस साथ में आ रहा है। लेकिन अगर आप सीरियसली photography को सीखना चाह रहे हैं तो आप किट लेंस को ज़्यादा यूज़ ना करके आप प्राइम लेंस पे थोड़ा सा अपना बजट बढ़ाइए और प्राइम लेंस खरीदने की कोशिश कीजिए। शुरुआत आप एक फिफ्टी एम एम के लेंस से कर सकते हैं और मैं यहाँ रिकमेंड करूँगा fifty M M, thirty five M M and eighty five M M का लेंस। ये तीन ऐसी फोकल लेंथ है जिससे आप ऑलमोस्ट हर तरह की photography कर पाएंगे। अब यहाँ पर बज, क्योंकि बिगनर, एज अ बिगनर आपका बजट होता है कम, तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि आप 1.8 lenses हैं वो आपको थोड़े चीप मिल जाते हैं, आठ से बारह हज़ार रुपये में आ जाते हैं, मैक्सिमम पंद्रह सोलह हज़ार में आपको प्राइम लेंस मिल जाएगा। लेकिन बेनिफिट उसका ये होता है दोस्तों कि आपको 1.8 अपर्चर मिल रहा है, तो आप अपर्चर पूरा वाइड ओपन कर सकते हैं, तो लो लाइट के अंदर आपको photography कर पाओगे। उसके अलावा आपको बैकग्राउंड को कैसे ब्लर करना है, बोके कैसे निकालना है, वो सब चीज़ें भी आप इस, इन lenses के ऊपर कर पाओगे। प्राइम लेंस अगर आपके पास में होगा तो आपकी जो फ्रेमिंग कंपोजिशन जो है वो आपकी बेटर होगी, वो स्किल्स आपके जल्दी से आगे बढ़ेंगी, क्योंकि फ़ोटो शूट करते वक्त जो है आपको खुद आगे पीछे होना पड़ेगा प्राइम लेंस को यूज़ करते वक्त। जूम में तो क्या होता है, आप एक जगह से खड़े होकर जूम इन जूम आउट करते हैं। और दूसरी चीज़ है कि प्राइम लेंस का जो ग्लास का कंस्ट्रक्शन है वो जूम लेंस के कंपैरिजन में थोड़ा अच्छा होता है, तो आपको क्लैरिटी इमेजेस जो है आपकी क्रिस्पी मिलेंगी, शार्प मिलेंगी आपको। तो ये एक बेनिफिट होता है दोस्तों प्राइम लेंस को यूज़ करने का। तो मेरा आपको कहना ये है कि जो किट लेंस आता है वो आप ठीक है आपको, आपको बेसिक सीखने के लिए, लेकिन अगर आपको क्वालिटी चाहिए अपनी इमेजेस में तो वहाँ पे लेंस दोस्तों बहुत मैटर करते हैं। और अगर आपका थोड़ा बहुत बजट अच्छा है तो आप 1.4 वाले लेंस भी उसमें लगा सकते हैं। हालांकि वहाँ आपको जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कैनन में जाएँ तो कैनन का 1.4 लेंस जो है फिफ्टी एम एम का वो करीब पच्चीस छब्बीस हज़ार का आता है, तो थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा जा रहा है, बट वो that is that lens is very sharp and low light के अंदर आपको बहुत ही कमाल की जो है पिक्चर्स निकाल के देगा। तो अगर थोड़ा बजट है डाल दीजिए, क्योंकि आप photography सीखने के लिए ही कैमरा ले रहे हैं और लेंस भी। तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, जब मैंने अपना करियर शुरू किया था दोस्तों तो मैंने शुरुआत की थी एफ एम टू का आता था, Nikon F M two body आती थी, शायद उस ज़माने में सोलह सत्रह हज़ार रुपये की तब मैंने ली थी, उससे मैंने अपना करियर शुरू किया था।
और मैंने अलग अलग तरह तरह के कैमरा लिए उसके बाद में, और मेरा एक्सपीरियंस जो है वो यही रहा आज तक यही है कि भाई कैमरा एक तरह का डिवाइस है, आपकी टेक्निक जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आपको अपने टेक्निक को इम्प्रूव करना है, आपको अपने स्किल्स को इम्प्रूव करना है। कैमरा और लेंस जो है वो आपकी टेक्निक को, आपके स्किल्स को इम्प्रूव करने के काम आते हैं। और यहाँ मैं हमेशा कहूँगा दोस्तों कि कैमरा जो भी हो पचास हज़ार रुपये में आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, बट lenses के अंदर आप पैसा ज़रूर डालिए, क्योंकि lenses जो है ना दोस्तों वो आपकी पिक्चर को बनाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों software की, तो बहुत सारे जो beginner photographers हैं उनको ये इशू आता है कि हम कौन सा software यूज़ करें अपनी इमेजेस को प्रोसेस करने के लिए। तो यहाँ मैं आपको यही एडवाइस देना चाहूँगा कि दोस्तों अभी आपको आप देखोगे जो एडोबी का है एक मेंबरशिप आती है क्रिएटिव क्लाउड की, वो आप मेंबरशिप ले लीजिए। तो उसके अंदर आपको जो लाइटरूम है और फोटोशॉप है दोनों पैकेज के साथ में आता है, और मेरे ख्याल से कुछ 700-800 रुपये के अंदर आपको महीने पर वो रेंट पे मिल जाता है। मतलब हर महीने आपको 700 से 800 रुपये खर्च करने हैं और हर महीने जो है आपके क्रेडिट कार्ड से वो पैसा कट जाएगा। लेकिन ये दोनों software बहुत ही काम के हैं और चूंकि एडोबी के हैं तो एक दूसरे के साथ कॉम्प्लीमेंट भी करते हैं। अगर आपको मान लीजिए टेदर शूटिंग कैसे करते हैं, अब टेदर शूटिंग का मतलब होता है आप अपने कैमरा को अपने लैपटॉप के साथ में कनेक्ट करके जो पिक्चर्स लेते हैं तो वो पिक्चर्स सीधे आपके लैपटॉप पे बड़ी स्क्रीन पे दिखाई देती हैं, जिसे हम टेदर शूटिंग कहते हैं। तो वो भी आप लाइटरूम में अच्छे से कर पाओगे। लाइटरूम के जितने भी टूल्स हैं वो बहुत ही ईजी टू यूज़ है, तो कोई भी beginner फोटोग्राफर अगर उस पर काम कर रहा है तो अपनी रॉ इमेज को जब वो प्रोसेस करेगा तो उसे ज़्यादा मुश्किलात नहीं आएगी, वो आराम से जो है सारे टूल्स को समझ पाएगा, यूज़ कर पाएगा। और जैसे जैसे आपकी जब स्किल्स बढ़ते जाएंगे तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि फिर आप software को भी अच्छे से अपग्रेड कर लीजिए। शुरुआती तौर पे मैं आपको यही कहूँगा कि भाई आप लाइटरूम और फोटोशॉप का कॉम्बो आप आता है एक photographers का, वो आप ले लीजिए। और ये जो आपका मंथली पेमेंट है ये कोई बहुत ऐसा महंगा नहीं है दोस्तों। शुरू में लगता है कि हाँ यार ये इतना हर महीने इतना पैसा जाएगा, लेकिन आप ध्यान रखिए कि आप एक अगर पायरेसी वाले पायरेटेड आप software यूज़ कर रहे हैं, आप कुछ शूट कर रहे हैं, कभी क्रैश हो गया, बंद हो गया, इंटरनेट अभी चालू है तो कई बार वो उसका जो है वो बंद कर देता है कनेक्शन ही, तो आपको बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, पीस ऑफ माइंड नहीं होता। और पायरे, पायरे, पायरेसी पायरेसी होती है दोस्तों। अगर आप ओरिजिनल software यूज़ कर रहे हो तो उसकी बात अलग होती है, और जितने भी अपग्रेड्स आते हैं उस software के वो सारे आपको मिलते हैं। तो यहाँ पर एज अ बिगनर आपको ध्यान रखना है कि भाई आपके पास में एक ठीक ठाक सा कैमरा हो, अच्छे lenses हो, भले ही कम 1.8 के हो, प्राइम lenses हो, सस्ते भी आते हैं और आपका काम हो जाएगा। आपका software जो है वो एक बिल्कुल जैसे मैंने बताया लाइटरूम या फोटोशॉप, ये दो software आपके पास में होने ही चाहिए अगर आपको थोड़ा बहुत एडिटिंग या थोड़ा बहुत अपनी इमेज को रीटच करना सीखना है तो। उसके अलावा अगर बात करें दोस्तों Accessories की, तो कुछ Accessories जो है एक beginner फोटोग्राफर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मसलन आपका Memory Card holder होना चाहिए आपके पास में, जिसमें आप अपने सारे कार्ड्स को रख सकें। उसके बाद 5 IN 1 Reflector, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एक्सेसरी होती है। वो एक तरह से इंडोर आउटडोर दोनों में ही काम आता है और आउटडोर के अंदर तो एक तरह से एक्सटर्नल लाइट का भी काम करता है, जिससे आप उसकी जैसे पांच साइड होती है। मैंने एक वीडियो बनाया भी था 5 IN 1 Reflector पर, आप देख लीजिएगा, मैं लगा दूंगा लिंक नीचे, आप देख लीजिए उस वीडियो को। तो कैसे यूज़ करते हैं, तो वहाँ आप उसको एक एक्सटर्नल लाइट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। हार्ड लाइट में आप उसको एज अ डिफ्यूज़र भी यूज़ कर सकते हैं, सॉफ्ट बॉक्स की तरह, और वो जो भी हार्श लाइट है सीधी आ रही है आपके मॉडल के फेस पे, तो उसको वो डिफ्यूज़ करता है, एकदम सॉफ्ट बॉक्स की तरह लाइट को सॉफ्ट कर देता है। तो ये जो Accessories है एक बिगनर के पास में दोस्तों होनी चाहिए। उसके अलावा छोटी-छोटी Accessories हो गई, ट्राईपॉड हो गया, जो बिल्कुल सस्ते वाले आते हैं आप वो ले लीजिए, लेकिन ट्राईपॉड जैसा मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि ट्राईपॉड पे आपको हमेशा एक एक्स्ट्रा शार्पनेस मिलती है, तो ट्राईपॉड पे भी आप शूट करना सीखिए। आप जो भी फ्रेम बना रहे हैं, पहले हाथ से अपने कैमरा को उठाया, फ्रेमिंग की, फिर ट्राईपॉड को वहाँ पर लगाइए उसी एंगल के ऊपर और ट्राईपॉड से पिक्चर्स लीजिए, तो उससे आपको पता चलेगा कि आपकी इमेज कितनी शार्प आ रही है ट्राईपॉड पे, क्योंकि वाइब्रेशंस कंप्लीटली ख़त्म हो जाते हैं, एलिमिनेट हो जाते हैं। आप जब ट्राईपॉड पे अपना कैमरा रखते हो, हैंडशेक के चांसेस जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं और आपको जो इमेज है वो बिल्कुल टेक शार्प मिलती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो एज अ बिगनर आपको ध्यान रखनी चाहिए, क्योंकि मुझे बहुत सारे वीडियोस में सब ये पूछते हैं, सर क्या मैं निकॉन का D five three zero zero ले लूँ, या मैं, अ, D five six zero zero Nikon का ख़रीद लूँ, या कैनन का 200D Mark II ले लूँ, या फिर जो है मैं कैनन का एम फिफ्टी ले लूँ, या एम फिफ्टी का मार्क टू ले लूँ, या पैनासोनिक का मैं जी सेवन ले लूँ। तो ये सारे ही दोस्तों कैमरा बहुत अच्छे हैं। आप शॉप्स में जाइए, वहाँ पर उनकी ग्रिप को पकड़िए, थोड़ा फील करिए, वेट वेट कितना है, आपको हाथों में कैसा फील हो रहा है। तो कैमरा आप ज़रूर लीजिएगा, बट जो मैंने आपको lenses बताए हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो जब आपके पास में सारा सेटअप होगा दोस्तों, तो आपको थोड़ा सा एक आसानी होगी अपनी photography को सीखने के लिए। उसके अलावा अगर मैं कोई पॉइंट भूल गया हूँ दोस्तों, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है एक बिगनर के लिए। हाँ, जैसे कि आप एक फ्लैश लाइट अपने लिए ले सकते हैं, एक्सटर्नल फ्लैश लाइट जो कि एक सस्ती वाली आती है, उससे आप सीख पाएंगे कि भाई एक्सटर्नल फ्लैश के साथ में या एक्सटर्नल लाइट के साथ में हम काम कैसे करते हैं। तो ये सारी एक beginner photographer के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। हालांकि कई इसके ऊपर वीडियोस मेरे पहले भी आ चुके हैं, तो हो सकता है आपको वीडियो थोड़ा सा लगे कि मैं रिपीट कर रहा हूँ। बस मेरा कारण ये इसको बताने का वापस कि भाई हम एज अ बिगनर जो है आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, आपको आप इस डिलेमा में मत रहें कि यार ये लूँ यार ये नहीं लूँ, तो इसमें बहुत सारा हम टाइम वेस्ट कर देते हैं। आप डिसीजन लीजिए, मेजर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है सबसे वो है डिसीजन लेना। जब आप कोई डिसीजन लेते हैं आप उस पर आगे बढ़िए, नहीं तो आप सोचते रहेंगे कि यार ये कैमरा अच्छा है वो कैमरा अच्छा है। तो इस कंपैरिजन को आप बंद कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि अभी आप एक बिगनर हैं, आपको अभी ध्यान देना है अपने क्राफ्ट पे, अपनी टेक्निक्स पे, आपके स्किल्स के ऊपर, और आपके ओवरऑल आपका जो इमेजिनेशन है as a photographer, as a creative photographer की मुझे उसको कैसे अचीव करना है, जो आप इमेजिन कर रहे हैं शॉट को अपने दिमाग में, उसे मुझे किस तरह अपने कैमरा और लेंस के थ्रू अचीव करना है, that is more important. तो आपका जो सारा ध्यान है वो इन चीज़ों पे होना चाहिए, ना कि कंपैरिजन पे। और अगर आपको फिर भी बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है कि भाई मैं कौन सा कैमरा लेना ये ठीक रहेगा, इस ब्रांड पे जाऊँ उस ब्रांड पे जाऊँ, तो यार बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, आप देख सकते हो। काफ़ी लोगों ने टेस्ट किया है, मैंने खुद भी Nikon D5600 के ऊपर वीडियोस बनाए हैं, निकॉन Canon 200D के ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं, Canon 200D Mark II पे वीडियो बनाए हैं और Canon M50 के ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं। तो आप एज अ रेफरेंस आप उन वीडियो को देख सकते हो, उन वीडियोस को। बट मेरा मानना यही है कि आप सबसे पहले जल्दी से अपने लिए कैमरा लीजिए और अपने lenses को लीजिए जो मैंने बताए हैं, उस पर थोड़ा सा खर्चा आप ज़्यादा करिए और उसके बाद देखिए कि आपकी क्या आपकी photography स्किल्स पे फ़र्क पड़ा या नहीं। आज के लिए इतने ही दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से कर दो इसे लाइक, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को कर दो जल्दी से सब्सक्राइब इसी तरह की photography tips and tricks tutorial देखने के लिए। जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.